साथियों राज नीति के इतने वर्षों में मैं हमेशा भविश्यमानियों से दूर रहा हूँ मैं कभी बादे बादे और बड़ी बड़ी गोश्राइं नहीं करता हूँ इतने साल हो गए कभी नहीं करता हूँ लेकिन इस बार चुनाव में मैंने अपना ये नियम भी तोड़ा था मैंने राजस्थान में मावजी महराज को प्रणाम करते हुए उनी की धर्ती पर ये भविश्यमानी की थी कि राजस्थान में कॉंग्रेस सरकार लौट करके नहीं आएगी मैं भविश्य बेता नहीं हूँ लेकिन मेरा राजस्थान के लोगों पर भरोसा था वहां की जनता पर भरोसा था और आज हम नतीजे देख रहे हैं मत्य प्रदेश ने भी हमें फिर दिखाया है कि भाजपा के सेवा भाव का कोई विकल्प नहीं है दो दसक से वहां भाजपा की सरकार है और इतने वर्षों के बाद भी भाजपा पर भरोसा लगातार मजबूत ही हो रहा है 36 गड़ के परिवार जनों को तो मैं जब मैं वहां चुनाव सभाव में गया तो मैं खुदी पहली सभा में 36 गड़ के चुनाव की पहली सभा में मैंने खुद कहा था मैं आपसे कुछ मांगने नहीं आया हूं मैं तो आपको तीन डिसंबर के बाद सरकार बनेगी तो सपत समारू में निमंत्रन देने के लिए आया 36 गड़ के परणाम से साफ है कि हर परिजन ने उस बात को स्विकार किया है मैं तेलंगना की जनता और तेलंगना की भाजपा कार करताओं का विशेस आभार व्यक्त करता हूं हर चुनाओ में तेलंगना में भाजपा का ग्राप लगातार बढ़ रहा है मैं तेलंगना के लोगों को एविश्वाद दिलाता हूं कि बीजेपी आपकी सेवा में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी भारतिय जनतापार्टी तेलंगना अभीवृत्ती कोसम एल्ला पूडुपनी चेंत्तुने उटुन्दी तेलंगना तो माको चाला मन्ची अनुबन्दम उंडी मेरे परिवार जनो इस चुनाओ परणाम की गुण्ज शरप MP, राजस्तान और 36 गर तक सीमित नहीं रहेगी इन परणामों की गुण्ज दूर तक जाएगी पूरी दुनिया में इन चुनाओ परणामों की गुण्ज सुनाई देगी ये चुनाओ परणाम भारत के विकास पर भरोसा दुनिया के भरोसे को और मजबूती देगा ये चुनाओ परणाम दुनिया भर के निवशकों को भी नया विश्वास देगा भरोसा ये कि आजादी के अमरितकाल में विक्सीत भारत का जो संकल्प हमने लिया है उसे जनता जनारदन का लगातार आशिरवाद मिल रहा है आज दुनिया देख रही है कि भारत का लोगतंत्रा और भारत का वोटर दोनों कितने परिपक्व है कितने मैच्चौर है आज दुनिया देख रही है कि भारत की जनता पूरन अब भहुमत के लिए स्थीर सरकार के लिए सोच समझ करके वोट कर रही है